नमस्ते वायंक नमस्कार सर तो ये वानी की ये फोरेश्ट्री की शात्र कैसे बन गए आप? सर मेरा पहले से फोरेश्ट्री में रुजान था मेरे गाओं के पास में पन्ना टाइगर रिजर्व है मैं अक्सर वहाँ जाया करता था और जब मेरा यहाँ सेलेक्शन हुआ तो उसके बाद मेरा लगाओ और भी जानदा बढ़ गया लेकिन महा कित जिनगी बड़ी कष्ट दायक होती है कैसे पुजी होगे आप वहाँ जाके कैसे काम करोगे सर जितनी कष्ट दायक है पर प्रकृति के अनवहों को जो महसूस करते हैं तो वह बहुत ही आराम दायक बन जाती है अचा अभी जब छुटियों में जाते हैं तो फॉरेस्ट में चले जाते हैं यस सर बिलकुल और कौन से कौन से फॉरेस्ट देखें आपने हिंदुसान में सर मैंने आल इंडिया टूर जब गया था तो साउथ केमपस के कुछ फॉरेस्टों में विजिट की थी अचा आपको क्या लगता है कि हमें फॉरेस्ट को बचाना भी है और फॉरेस्ट कवर को बढ़ाना भी है तो आप पढ़ाई कर रहे हो तो आपको क्या लगता है और आपने फॉरेस्ट में गुमे फिरे हो उसे परिचित हो तो क्या करना चाहिए क्या लगता है आपको तो भारत में जितने भी राज हैं वहाँ पे मानक रूप से थोड़ा कम है फॉरेस्ट एरिया इसके लिए हम अधिक से अधिक ब्रक्षार ओपन कर बनमहुसों के प्रोग्राम और हर मेड़ पर पेड़ की नीती को अपना कर इसके फॉरेस्ट कवर को बढ़ा सकते हैं इसके अलावा जो भारत में डिगरेड़ लेंड है वहाँ पे अधिक से अधिक पोड़ों का लगा कर हम इसको बढ़ावा दे सकते हैं आज दुनिया में बहुत बड़ी फॉरेस्ट में आग की गटनाएं दुनिया के सम्रुतों से सम्रुतों देशों को भी हिला देती हैं आगे पीछे फैले नहीं इसकी ववस्ता हो इस पर कुछ काम हो सकता है क्या यह सर जैसा कि इस पर फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया दौरा कई फॉरेस्ट प्रॉन जो फायर प्रॉन इरिया हैं उनको चिन्नित किया गया है तो वहां पर समर सीजन में बैसे भी फॉरेस्ट लाइन का निर्मार कर दिया जाता है जिससे एक जंगे से दूसे जंगे फॉरेस्ट फायर ना बढ़ सके देखिए मैंग जी आपने बहुत यह अच्छा ठित्र लिया है और मुझे लगता है कि दुनिया जो आज क्लाइमेट चेंज को लेकर के परिशान है एनवायरमेंट के विशे में कॉंसियस ने सा रहा है जितना महत्व और्गेनिक फार्मिंग का बढ़ रहा है उससे भी जादा महत्व फॉरेस्ट कवर को बढ़ाने के लिए हो रहा है बीते पांच से सालों में भारत में फॉरेस् हुआ है इसी तरह बायो डाइवरसिटी के खेत्र में भी चाहे वो टाइगर्स की आबादी हो हाथियों की आबादी हो भारत ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है और दुनिया उसको नोटिस भी कर रही है और आपने देखा होगा इस बार मैंने 15 अगस को गोशित किया है डॉल्फिन को लेकर के उसी प्रकार से मिशन लायन इसको भी शुरू कर रहे हैं क्योंकि हमारी बायो डाइवरसिटी का भी समरक्षन भी हो और विस्तार भी हो उसमें क्वालिटिटिवली भी लगातार बढलाव आता जाए उसकी व्यवस्ताओं में भी बढलाव आए उ मैं जीक आपने ऐसा ख्षेत्र चुना है जिसका बहुत उज्वल भविश्य है मैं आपको बता के रखता हूं आज भले लोग नमानते हो लेकिन आने वाले दिनों में इस ख्षेत्र का महत्व भौत बढ़ने वाला है मेरी आपको बहुत सुपक्वामना है धन्यबाद थैं करें तर्ण का बता ह्शाओ कुछा